Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे use of may, May ka prayog, May ka prayog कौन-कौन सी जगहों पर, कौन-कौन सी कंडीशन में किया जाता है। तो इस वीडियो में हमने इसका स्ट्रक्चर और पॉजिटिव, negative और इंट्रोगेटिव के कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं, उनको सॉल्व करके दिखाया जाएगा और इसमें स्ट्रक्चर भी बताया जाएगा। तो मे वाले सेंटेंस की पहचान जान लेते हैं। जब किसी हिंदी वाक्य के क्रिया के अंत में या लास्ट में सकता हूँ, सकती है, सकते हैं या सकते हो आदि शब्द आएँ और वाक्य में संभावना, अनुमति, अनुरोध को व्यक्त करने के लिए May ka prayog किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, जब सेंटेंस में हमें लिखा होगा अनुमति, इधर सामने लिखते हैं, अनुमति मांग रहा होगा, जैसे परमिशन लेना या देना हो तब भी May use करेंगे। संभावना, इसमें 50% संभावना होती है। वैसे तो शायद वाले सेंटेंस में पॉसिबिलिटी होती है, इसमें May लगाया जाएगा। इसमें रिक्वेस्ट भी होता है यूज, और शुभकामना, किसी को बधाई देना हो तो उसके लिए भी यूज किया जाएगा May. और इच्छा या आशा, ब्लेस मतलब आशीर्वाद देना हो या किसी के इच्छा के बारे में कुछ बताना हो, किसी के लिए प्रार्थना करना हो या किसी को श्राप देना हो, कर्स में श्राप होता है। तो यहाँ पर इसी टॉपिक पे सेंटेंस लिए गए हैं, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं May वाले सेंटेंस का पॉजिटिव जो है, इसका फार्मूला देख लेते हैं। यहाँ पर पॉजिटिव हमने नीचे लिख दिया है, इसका फार्मूला ऊपर है। जैसे यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर May और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, या यहाँ पर अदर वर्ड लिख सकते हैं जो भी होंगे वो। तो इसमें सब्जेक्ट पहले इसको सॉल्व करते हैं, ये पॉजिटिव है, यहाँ पर लिखा हुआ है पहला सेंटेंस, वह आज आ सकती है। इसमें बात क्लियर नहीं है, 50% संभावना हो उसमें May यूज करेंगे। आज आ सकती, शायद आज आ सकती है, पक्का नहीं है। तो यहाँ पर सकती है, लड़की है, तो यहाँ पर सी लिखेंगे, एस एच ई सी, May. देखिए सब्जेक्ट लिख गया, अब May लिखेंगे, M A by may. Come means आना, वर्ब की first form come, C O M E come, today आज आ सकती है। तो इस तरह से कंप्लीट हुआ। अब देखिए सेंटेंस नेक्स्ट लिखा है, कल बारिश हो सकती है। तो यहाँ पर हमें स्टार्टिंग जो करना है वो ईट से करना है। आपने कभी ये ईट वाला यूज पढ़ा होगा तो पता चल जाएगा यहाँ पर हमने ईट क्यों लगाया है। जब भी मौसम या सीजन जो ऋतुएं होती है जिसमें सब्जेक्ट पता ना चल रहा हो उसमें ईट यूज कर लेंगे। शुरुआत में ईट, अब सब्जेक्ट के बाद May लगेगा, May रेन, और रेन मीन्स बारिश होना, ये फर्स्ट फॉर्म हो गई। कल हो सकती है, आने वाले कल की बात कर रहा है तो टुमारो लिखेंगे, T O M O double R O W, tomorrow means होता है कल। अब देखिए अगला है एग्जाम्पल, तुम किताब ले सकते हो। तो यहाँ पर सब्जेक्ट you है, मतलब तुम, तो यू लिखेंगे। मे, सभी में मे लगाइएगा, मे टेक और बुक, या द बुक लिख देते वो भी सही था। यहाँ पर हमने ये पॉजिटिव के तीन एग्जाम्पल्स बताए हुए हैं। अब देखते हैं negative के। negative सेंटेंस को सॉल्व करने के लिए इसका फार्मूला सेम है, बस नॉट लग जाएगा। सब्जेक्ट फिर मे और नॉट, तब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, इसको रेस्ट पार्ट भी लिख सकते हैं। पहला सेंटेंस इस यहाँ पर लिखा है, इसको सॉल्व करते हैं। आज बारिश नहीं हो सकती है, तो यहाँ पर इट लिखेंगे, इट मे, अब इसके बाद नॉट लगेगा, मे के बाद जस्ट नॉट लगेगा। रेन, रेन मीन्स बारिश होना, और टुडे लिखेंगे, टुडे बन गया। अब देखिए नेक्स्ट है negative का दो एग्जाम्पल और है, आप लोग देख लीजिए। इंग्लैंड आज मैच नहीं जीत सकता है, तो यहाँ पर इंग्लैंड सबसे पहले लिखेंगे, A N G L A N D, England may not, may not, win means जीतना होता है, ये फर्स्ट फॉर्म है वर्ब की first form, may not win the match, M A T C H, complete हुआ। अब देखिए लास्ट वाला है, यहाँ पर ये negative का लास्ट है, वह आज नहीं आ सकती है, लड़की है तो सी हो जाएगा, सी मीन्स वह होता है, मे नॉट कम, ये फर्स्ट फॉर्म हो गई कम, और आज की टुडे, टुडे मीन्स आज। ये टाइम एक्सप्रेशन है, इसको लास्ट में ही लिखेंगे, इतना याद रखना है। अब देखते हैं नेक्स्ट इंट्रोगेटिव का जो एग्जाम्पल है वो स्ट्रक्चर है, पहले ये देख लीजिए। यहाँ पर मैं शुरुआत में आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट या रेस्ट पार्ट इसको बोलते हैं। लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाइएगा। यहाँ पर हमने एक मिस्टेक की है, ये क्वेश्चन मार्क रहेगा। यहाँ पर क्या शुरुआत में आ जाता है तो हमें उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, क्या जिसमें शुरुआत में दिखाई पड़े वहाँ पर मैं सबसे पहले लिखेंगे, फिर आगे सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। सेंटेंस को बनाते हैं। क्या मैं तुमसे बात कर सकता हूँ, तो यहाँ पर क्या की स्पेलिंग लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, यहाँ पर हो जाएगा मे आई, ये सब्जेक्ट हो गया आई मतलब मैं, बात करना की talk, T A L K, talk means बात करना, टू यू आपसे है तो टू यू, बन गया। अब देखते हैं नेक्स्ट, क्या मैं आराम कर सकता हूँ, तो यहाँ पर भी मे लिखेंगे। क्या जिसमें आ जाए वहाँ पर मे शुरुआत में लिखेंगे। May I take, take means लेना होता है या आराम करना, take rest, R E S T, question mark जरूर लगेगा। नेक्स्ट है, क्या मैं तुम्हारा नाम जान सकता हूँ, तो यहाँ पर मे लिखेंगे। I know, know means जानना होता है, K N O W know, may I know your name, your name, question mark. अब देखते हैं नेक्स्ट, परमिशन देना हो या लेना हो उस वाले एग्जाम्पल को देखते हैं। इस केस में देखिए परमिशन हम देने की बात कर रहे हैं, अब आप जा सकते हो, तो यहाँ पर यू लिखेंगे, आपकी यू, यू मीन्स तुम होता है या आप। परमिशन जिसमें लेना हो या देना हो वहाँ पर मे लिखेंगे, मे गो नाउ, अब आप जा सकते हो, तो you may go now. Next है, आप अपनी कार यहाँ पर खड़ी कर सकते हो, तो यहाँ पर भी यू लिखेंगे, you means तुम या आप। मे पार्क मीन्स खड़ी करना, P A R K park, your car, your car, और here means यहाँ बन गया। यहाँ पर यू लिखा गया है, ये हेल्पिंग वर्ब मॉडल वर्ब है, तो यहाँ पर मे लिख गया। पार्क मीन्स खड़ी करना, park your car here. Next बनाते हैं सेंटेंस, तुम खाना खा सकते हो, तो इसमें भी सब्जेक्ट है you may eat food, तो ये हो गया। फिर मे, इसमें परमिशन देना हुआ तो वहाँ पर मे लगाएंगे, तो यहाँ पर you may eat food. अब देखते हैं नेक्स्ट, अब इस केस में देखेंगे हम परमिशन लेना हो किसी से तो उसमें भी मे लगेगा। यहाँ पर क्या शुरुआत में रहेगा तो मे हमें शुरुआत में लिखेंगे। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ, क्या शुरुआत में आ गया तो मे हम शुरुआत में ही लिखेंगे। वैसे इसका व्हाट कोई मीनिंग नहीं लिखेंगे, व्हाट नहीं लिखा जाएगा, मे लिखेंगे। हेल्पिंग वर्ब से स्टार्टिंग हुई है लास्ट में। आई, ये मैं के लिए आई हमने यूज किया। अब यहाँ पर सिट मीन्स बैठना होता है, yes I T sit here, last में क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट लिखा है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो मैं क्या शुरुआत में होगा तो मैं आई, ये यहाँ पर I am, ये सॉरी फ्रेंड आई लिखेंगे, फिर कम इन, अंदर आना कि कम इन, कम इन हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट, क्या आप मुझे घर ड्रॉप कर सकते हो। इसमें भी मे लिखेंगे सबसे पहले, मे यू ड्रॉप, ये फर्स्ट फॉर्म हो गई, ड्रॉप मी मुझे, और होम घर पे, तो ड्रॉप मी होम। यहाँ पर होम एक ही में लिखा है, एच ओ एम ई। अब देखते हैं पॉसिबिलिटी बताने के लिए, जिन सेंटेंस में संभावना व्यक्त करना हो तो वहाँ पर भी May ka use किया जाएगा। सबसे पहले इसमें एग्जाम्पल देखिए, आज बारिश हो सकती है, ये संभावना है, पक्का है नहीं, तो इसमें May use करिए। 50% संभावना है शायद आज बारिश हो सकती है, तो यहाँ पर May ka use करिएगा। आज के लिए कोई, अ, टुडे लास्ट में जाएगा, इट से स्टार्टिंग करेंगे, it may rain today, time expression last में रहेगा, बन गया। अब देखते हैं नेक्स्ट, तेज तूफान आ सकता है, तो यहाँ पर भी ईट लिखेंगे, it may storm, S T O R M, storm hard, तेज तूफान आ सकता है, it may storm hard. Next है भारत मैच जीत सकता है, तो यहाँ पर इंडिया लिखेंगे, I N D I A, India may win the match, M A T C H, complete हुआ। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching this video.